हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में सीखेंगे हम साड़ी से इस कुर्ती को बनाना। आप देख ही सकती हैं इसको मैंने ओल्ड साड़ी से बनाया है। ये जॉर्जेट की साड़ी थी जिसमें मैंने बैक में बड़ा गला बना के और पीछे डोरी लगाई है। इसका फुल वीडियो आपको देखने को मिलेगा। प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, एक तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और दूसरी चीज़ अगर अच्छी लगे वीडियो तो लाइक करके जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा पहली बार आए हो तो। जिसके लिए देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये साड़ी का आधा पार्ट लिया है। लगभग मैं आपको इसे नाप के बताऊँ तो ये मेरा साढ़े तीन मीटर कपड़ा है। तो सबसे पहले इसको खोल के और इसमें से टॉप पार्ट के लिए कपड़ा अलग कर लेंगे। तो इस तरीके से फोर फोल्ड करके बिछा लेंगे। इसकी चौड़ाई ज़्यादा है तो हमारा चौड़ाई वाली साइड से ही निकल जाएगा। तो हमने इसको लगभग 16 इंच का लंबा कट कर लिया है। चौड़ाई में हमें 11 इंच चाहिए, मतलब जितनी भी। और ये हमने अस्तर लिया है, सेंटून का अस्तर है, इसको हमने आधा मीटर लिया है। अभी हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि इसमें से लंबाई देखेंगे, जैसे पंद्रह की तैयार होगी तो मैंने सोलह इंच पे लिया है। और ये जॉर्जेट का कपड़ा है, काफ़ी सॉफ्ट है ये। तो यहाँ से हम अपना शोल्डर ले लेंगे साढ़े छः इंच पे, क्योंकि हम इसमें डीप गला बनाएंगे। और यहाँ से आर्म होल हम ले लेंगे सात इंच पे। ये देखिए यहाँ से सात इंच पे निशान लगाए और अपनी ब्रेस्ट का चौथा हिस्सा और उसमें हम दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ से टोटल हम ग्यारह इंच ले रहे हैं। सेम आपको अपनी कमर का भी लेना है, आपकी आपका जो भी कमर साइज है उसको भी फोर से डिवाइड करके उसमें भी आपको लगभग टू इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। तो मैंने नौ इंच लिया है नीचे से मार्जिन लगा के, सात पे फिटिंग होगी हमारी। तो ये हमने गोलाई दे दी है खुली वाली साइड को और कपड़े को फोर फोल्ड करके रखा है ताकि हम जब इसको कट करें तो हमारे दोनों पार्ट एक साथ कट हो जाएं। और खुली वाली साइड से हम सारी ड्राफ्टिंग इसकी कर रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी हमारे पास ये दो पार्ट आ गए हैं। अभी हम क्या करेंगे कि इसका जो अस्तर है उसके ऊपर भी सेम ऐसे ही अस्तर को भी मैंने चार फोल्ड में बिछा लिया है और अस्तर के ऊपर भी हम बिल्कुल ऐसे ही कटिंग कर देंगे जैसे हमने अपने मेन फैब्रिक पे की थी। तो अब इसको हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि यहाँ से खोल के और दो पार्ट अलग अलग कर लेंगे। और देखिए ये स्लीव्स के लिए भी कपड़ा मैंने इसी में से कट कर लिया था, तो ये फुल स्लीव्स हम इसमें से बना रहे हैं जैसे कि फर्स्ट में आपने देख ही लिया है। तो इसको हमने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है लंबाई वाली साइड से। अभी हम क्या करेंगे कि इसमें सबसे पहले आपको ये किनारी वाला पार्ट इसमें से निकाल देना है जो छोटा बड़ा बैठ रहा है, ठीक है। उसके बाद अब आप लंबाई देखिए, आपको चौड़ाई और लंबाई देखेंगे तो यहाँ से हमें जो इसकी चौड़ाई चाहिएगी वो नौ इंच चाहिएगी। तो यहाँ से हमें बाजू की जो लंबाई है वो तेईस इंच चाहिएगी, तो ये पच्चीस इंच है। तो हम यहाँ से नौ इंच पे निशान लगा के और यहाँ से खुली वाली साइड से तीन इंच पे निशान लगा के बाजू की शेप दे देंगे, जैसे हम सिंपल बाजू की शेप देते हैं। और यहाँ से जितनी भी फिटिंग है उसमें हम डेढ़ इंच मार्जिन लगा के और यहाँ पे एक सीधा निशान लगा देंगे, जैसे हम सिंपल बाजू की कटिंग करते हैं बिल्कुल वैसे ही करनी है। अब बस इसको हम कट कर देंगे, बाजू में अस्तर का यूज़ हम नहीं करेंगे।
और जो इसका घेरा है उस, उसमें सिर्फ हम अस्तर का यूज़ करेंगे, बाकी और टॉप पार्ट में बाजू में नहीं करेंगे। तो बस देखिए हमारी बाजू है वो भी कटिंग हो चुकी है। अभी हम इसका जो घेरा है वो कट कर लेते हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसी साड़ी है जिसे आप यूज़ में नहीं लेते हो तो इसी तरीके से dress बना सकती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम ऐसे तिरछा करके बिछा देंगे। तो मैंने इसको तिरछा करके रख दिया है एक ट्रायंगल शेप बना के। अब हमारा जो टॉप पार्ट था उसको ऐसे रख लेंगे एक इंच कम करके, क्योंकि ये तो सीधा पार्ट है टॉप पार्ट का और ये थोड़ा गोलाई में कटेगा, तो इसीलिए ये चौड़ता है, इसीलिए एक इंच कम करके लें। अब यहाँ से नाप रहे हैं तो ये हमारा लगभग तेरह से लेकर बारह इंच तक जितना भी आपका आता है उसी हिसाब से एकदम सीधा होना चाहिए ये। ये देखिए, अब उसके बाद आप लेंथ देख लीजिए। मेरे पास जितनी भी इसकी लेंथ है वो मैं पूरी ही ले रही हूँ। तो यहाँ से मुझे थर्टी फाइव इंच मिल रही है इसकी लेंथ, और इसका जो टॉप पार्ट है पंद्रह का मेरा वो हो जाए, तो लगभग मेरी ये पचास इंच की कुर्ती बन के तैयार हो जाएगी। अगर आपकी हाइट कम है तो इसमें से आप इसकी हाइट कुर्ती की भी कम कर सकते हो। मेरी हाइट फुल है तो मुझे इतना चाहिए ही चाहिए, मेरा घुटने से थोड़ा नीचे आएगा जैसे आपने देख ही लिया है। इसके साथ हम जो सिलेक्ट्स होती हैं वो यूज़ करेंगे, जीन्स वगैरह के साथ भी आप इनको पहन सकती हैं। अब देखिए फ्रेंड, जैसे हम ये कट कर रहे हैं इसका अस्तर भी हमें ऐसे ही कट करना होगा। अब सभी एक दूसरे से इन सभी लाइनों को लाइन अप कर देंगे। अब इसको हम कट कर लेंगे, जैसे हमने ड्राफ्टिंग कर रखी है उसी तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो कटिंग को हम पूरे में करते हुए लाएंगे। अब हम ये वाला पार्ट भी कट कर देंगे इसका। तो ये देखिए दोनों पार्ट हो गए कट, और अब इसको साइड से भी हम कट कर लेंगे। अब इसी को रख के हम इसका अस्तर भी कट कर लेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना है फ्रेंड्स, अस्तर को और मेन फैब्रिक को पिन लगा के सेट कर लेना है। फिर उसके बाद हम इनको एक दूसरे के साथ सिल देंगे। देखिए बिल्कुल बराबर करके, ताकि जो भी छोटा बड़ा पार्ट निकल रहा है वो निकल जाए। और इसमें पिन या सुई से कच्चा ज़रूर कर लें अगर आपके पास पिन नहीं है। वैसे ये पिन अब हर जगह मिलती हैं, हर जगह मिलती हैं ये पिन अब। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे पूरे में सिलाई लगा देनी है। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम इसका गला बनाएंगे। तो सबसे पहले हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट है और इसके सेंटर में निशान लगा लेंगे। तो इसके लिए हमने गोल गला कट कर लिया है। आप अपनी पसंद से जो भी गला कट करना चाहती हैं वो कट कर सकती हैं। जैसे नॉर्मली सिंपल गले होते हैं, मैं आपको दिखाई देती हूँ। इस गले की लंबाई ली है मैंने साढ़े छः इंच और चौड़ाई मैंने तीन इंच ली है, खुल के छः इंच हो गई। अब हम इस गले का भी टॉप पार्ट निकालेंगे। इस ये बहुत ही सिंपल गला है, सबसे सिंपल गला होता है गोल गला, जिसको हर कोई कट कर सकता है। ये चिपकाने वाली पेपर पेस्टिंग थी, मैंने इसको चिपका लिया है। अब हम अपने टॉप पार्ट को सीधा रखेंगे और गले को उल्टा करके रखेंगे इसके ऊपर, और पूरे में हम इस तरीके से इसके साइडों में सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम इसे एक्स्ट्रा कपड़े को इसमें से कट कर देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, जो पीछे का गला है उसको हम लंबाई में दस इंच लेंगे और चौड़ाई में सेम तीन इंच लेके और सेम ऐसे ही बनाएंगे जैसे हम इसका बना रहे हैं। आगे वाला और पीछे वाला सेम ही बनेंगे, बस उसकी लंबाई ज़्यादा होगी गले की। अब इसको उल्टी साइड को पलट के अब हम एक सिलाई इसके ऊपर से लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है, जो शोल्डर बड़ा हो रहा है उसको छोटा कर लेंगे। अब हम अपना मेन फैब्रिक लेंगे जो अभी हम क्या करेंगे, आप पीको करा सकती हैं। पहले हम एक सिंगल सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर, ये घेरा है, देखिए एक सिलाई लगा ली। अब इसको मैं एक बार और सिलाई लगा दूंगी ताकि इसमें अच्छी फ्लेयर आए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने लगा दिया है। अब हम अपने अस्तर को भी सेम कट करके और इसके ऊपर भी पहले एक सिंगल सिलाई लगाएंगे, फिर डबल लगाएंगे। तो मैंने अस्तर को भी सेम ऐसे ही कर दिया है। अब दोनों के कमर वाले हिस्से रख के और एक दूसरे के साथ हम अटैच कर देंगे। ये देखिए दोनों कमर वाले हिस्से हैं ये हमारे टॉप पार्ट के, उसके घेरे के, और इनको एक दूसरे के साथ अटैच करके हम अपना टॉप पार्ट इसके साथ जोड़ देंगे और नीचे ज़मीन पर रख के आपको पूरा हम दिखाएंगे कि किस तरीके से इनको अब सिलना है। तो यहाँ तक देखिए हमारा जो टॉप घेरा है वो कंप्लीट हुआ। अब हम इसमें ये कमर वाला हिस्सा है, अब इसको रख के हम ऐसे और अपना टॉप पार्ट उठाएंगे और टॉप पार्ट को इसके साथ हम ऐसे जोड़ देंगे। ध्यान रखें उल्टी से उल्टी साइड मिलनी चाहिए, सीधी से सीधी साइड मिलनी चाहिए। और जो पीछे वाला पार्ट है उसको भी हम ऐसे ही जोड़ देंगे। तो यहाँ से दोनों को एक दूसरे के साथ अटैच कर देंगे, एकदम बराबर आए हैं। अगर बाई चांस आपका कोई भी पार्ट छोटा या बड़ा हो रहा है तो आप क्या करें कि जो अगर वैसे टॉप पार्ट तो बड़ा नहीं होता है, कई बार घेरा ही बड़ा होता है जो नीचे का है, तो उसको थोड़ा थोड़ा आप कट कर लें। तो दोनों को एक साथ हम रख के आपको दिखाते हैं ज़मीन पे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये तो है इसका आगे वाला पार्ट जिसको मैंने गला वगैरह सब बना लिया है। ये है इसका पीछे वाला पार्ट। अब दोनों का शोल्डर जोड़ के इसमें बाजू लगा लेंगे। अब कुछ भी नहीं करना है और सिर्फ सिंपल तरीके से इसकी फिटिंग कर देंगे। जैसे हमने बाजू कट की है, बाजू को सिंपल तरीके से हम लगा लेंगे। तो देखिए मैंने बाजू को लगा ली है, फिटिंग कर ली है। और इस लटकन का वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, वो हम आपके साथ शेयर कर लेंगे। डीप गला है जिसमें हमने लटकन लगा दिए हैं। तो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कहीं पे कोई डाउट हुआ है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकती हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप सभी।